अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope you all are fine. So आज मैं आपके साथ चिकन चाउमीन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। You can say chicken spaghettis as well. तो मैं अपने चैनल पे चिकन हांडी की भी रेसिपी जल्द शेयर करूँगी। Don't forget to subscribe and watch my videos. So let's start. हम पहले ये देखते हैं कि हमें इसके लिए ingredients कौन कौन से चाहिए। मैं इसके लिए शंग्रीला की तीन सॉस ले रही हूँ, सोया सॉस, विनेगर और चिली सॉस। इसके बाद हम एक शिमला मिर्च लेंगे और एक गाजर लेंगे। इसे हमने इस तरह से, सॉरी इस तरह से तो बिल्कुल कट मत करिएगा, बारीक और लंबे स्लाइसेस में कट करिएगा। शिमला मिर्च और गाजर कट कर लें और इसके बाद हम चिकन फजीता Spaghetti's ले रहे हैं और टिक्का मैक्रोनी हम इसमें डाल नहीं रहे, हम इसका मसाला यूज़ कर रहे हैं because हम फजीता Spaghetti's का जो अपना मसाला है वो नहीं यूज़ कर रहे। आप इसका अपना भी यूज़ कर सकते हैं, वाला आप वही करिएगा। और इसके बाद हम बंद गोभी का आधा फूल लेंगे, वो हमने इस तरह से काट लेना, आप फाइलर के साथ उसकी कटिंग कर सकते हैं ईज़िली। Then इसके बाद हमें अदरक और लहसुन का पेस्ट लेना है और इसके बाद दो टमाटर। और हमारी लाइट ना होने के बायस हमें इसको कट करना पड़ा था, जबकि इसे ग्राइंड करना था। और अगर आपकी भी चली जाए तो आप भी इसे कट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे ग्राइंड ही करिएगा अच्छे से। And then we need boneless chicken. आप बोनलेस चिकन का पीस लेके इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लें। आप इस तरह से Spaghetti's को तोड़ के हाफ़ कर लें और एक चूल्हे पे पानी बॉईल होना रखते हैं। जब वो गर्म हो जाए तो उसमें दो स्पून सॉल्ट के ऐड करके फिर आप ये Spaghetti's उसमें बॉईल कर लें। और ये हमारा सेकंड स्टेप, अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ऑयल लेंगे और इसमें हमने चिकन के पीसेस डाल देने हैं और इसके बाद हमें इसको अच्छे से फ्राई करना है और then इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है और इसमें हम एक स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। चिकन फ्राई के बाद हमने इसमें टमाटर कटे हुए ऐड करने हैं, क्योंकि हमने इन्हें ग्राइंड नहीं किया था, सो इनको अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। और इसके बाद हमारा ऑयल कम था तो हमने इसमें और ऑयल ऐड किया और अच्छे से इनको मिक्स करते रहे। टमाटर अच्छे से मिक्स होने के बाद हमने इसमें कटी हुई वेजिटेबल्स ऐड कर दी हैं, शिमला मिर्च, गाजर और बंद गोभी। हमें इसे तेज़ आंच पे पकाना है। यहाँ हम तेज़ आंच कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक ये अच्छे से पक ना जाए। जब इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए और वो पककर इस तरह से तैयार हो जाए तो हम इसमें टिक्का मसाला ऐड करेंगे। मैंने one and half packet add किया था। और इसके बाद हम इसमें सॉस ऐड कर देंगे, दो स्पून सोया सॉस, विनेगर के दो स्पून और दो ही चिली सॉस के। इसको अच्छे से मिक्स कर लें और बॉईल की हुई Spaghetti's इस मसाले में मिक्स कर दें और हमारी Spaghetti's बिल्कुल रेडी हैं। इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि मसाला सारी Spaghetti's में मिक्स हो जाए अच्छे से। So guys, here the final look of our chicken chow mein और Chicken Spaghetti's. और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो काइंडली कमेंट करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा और अपने उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा जिनके हाथ की आप खाना चाहें। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।